नमस्कार किसान साथियों, F2DF mobile app और F2DF website आज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेके आई है। देखिए, जब हमारे घर में जो पशु है, पशु बीमार पड़ जाए, पशु को अगर दस्त लग जाए तो उसके बाद सबसे ज़्यादा नुकसान क्या होता है, पशु जो हमारा पशु है उस वो कमज़ोरी महसूस करता है और उस कहीं ना कहीं हमारे पशुपालक भाई जो है उसको भी नुकसान ये होता है कि उसके उससे क्या होता है, पशु के दूध का उत्पादन गिर जाता है। ऐसे में अगर आपके पशु को दस्त लगे हुए हैं तो आप उसका इलाज कर सकते हो। तो आपको सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, ऐसे में आप अपने पशु का इलाज समय रहते कीजिएगा। अगर छोटा बछड़ा है, अगर आपने उसका इलाज नहीं किया तो उसकी मृत्यु तक हो सकती है। ऐसा बहुत बार देखा गया है, अगर छोटे बछड़े को दस्त लगे हुए हैं, अगर आपने उसका इलाज नहीं किया तब उसकी मृत्यु तक हो सकती है। इसलिए बेटर ये है जितना जल्दी हो सके आप उसका इलाज कीजिएगा। आपको डॉक्टर के पास जाने की भी आवश्यकता नहीं, आप घर रहते हुए, घर में रहते हुए भी उसका इलाज कर सकते हो। अब बात यह है इलाज के लिए क्या-क्या करना आपको। सबसे पहला उपाय, आपको पंसारी के पास जाना है। पंसारी के पास से आपको एक तो कशिश, 4 ग्राम कशिश और 10 ग्राम मोचरस लेना है। उनको बारीक पीस करके उसके बाद आप जो चावल की मांड है, जो चावल का उबले हुए चावल का जो पानी होता है, जो बचा हुआ पानी है, उसके अंदर उस घोल में मिला करके अपने पशु को दीजिएगा। आप देखेंगे कि आपके पशु का दस्त है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। उसके बाद दूसरा तरीका, देखिए आप पंसारी के पास जाइएगा, पंसारी के पास से आप 250 ग्राम मेथे और 250 ग्राम तारा मीरा लेके आइएगा। इसको बिल्कुल बारीक पीस करके उबले हुए चावल का जो पानी बचा हुआ है, जो मांड बची हुई है, उसके अंदर आप 100-100 ग्राम मिला करके सुबह शाम अपने पशु को दीजिएगा। आप देखेंगे कि 2 दिन के अंदर आपके पशु का जो दस्त है वो बिल्कुल ठीक हो चुके होंगे। उसके बाद अब हम बता रहे हैं आपको तीसरा तरीका। तीसरे तरीके में आपको क्या करना है, आपको 1 लीटर गाय की लस्सी लेनी है। 1 लीटर गाय की लस्सी में आपको 100 ग्राम तुलसी के पत्ते लीजिएगा, उनको बारीक पीस करके कूट करके उसके रस को उस लस्सी में मिला दीजिएगा। उसके बाद अपने पशु को पिलाइएगा। आप देखेंगे बड़े से बड़ा पशु हो उसके दस्त ठीक हो जाएंगे। अगर हम बात करें छोटे बच्चे की, इसमें आपको उसकी मात्रा जो है वो तीसरे हिस्से तक रखनी है। मतलब आपको सिर्फ 30 ग्राम तुलसी के पत्ते लेने हैं और 1 लीटर लस्सी में पिला करके अपने कटड़े कटड़े को दीजिएगा। आप देखेंगे उनका दस्त ठीक हो जाएगा। बड़ा पशु है उसको आप 100 ग्राम तक दे सकते हो। इससे अगर आप इलाज की बात करें, आप हाथी का भी इलाज कर देना, बेशक वज़न के अनुसार मात्रा बढ़ाते रहना और अपने पशु का इलाज करते रहना। देखिए किसान साथियों, ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक्स के ऊपर हम वीडियो बना के लेके आते रहेंगे आपके लिए। आप हमसे ऐसे जुड़े रहिएगा, हमें ऐसे ही प्यार देते रहिएगा। किसी भी विषय के ऊपर अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें लिखिएगा, हम उसके ऊपर वीडियो बना के आप तक पहुंचाएंगे। हो सकता है कि आपके प्रयास से दूसरे किसान साथी का फायदा हो सके। ऐसे जुड़े रहिएगा। धन्यवाद।